सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकान को ज़रूर प्रेस करें जिसे लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे इस वीडियो में आपको आफिस मेनेजमेंट का बेसी कोंसेट इसे वे में एक्जेंपल के साथ समझाऊंगा और साथ में इसका क्या रोल होता है एक और और कंपनी के अंदर या किसी भी गुवर्णन सेक्टर के अंदर तो सबसे पहले हम समझते हैं कि आफिस और मेनेजमेंट का मतलब क्या होता है देखे आफिस कोई भी रूम कोई भी सेट आफ रूम या कोई भी बिल्डिंग जिस जगह पे लोग मिल कर काम का रहे हों उनका बेसिक परपस हो किसी गोल को अचीव करना या वो किसी प्रॉफि करते हैं लीडिंग करते हैं ठीक है कंट्रोलिंग करते हैं मोनीटरिंग करते हैं इसको हम मैनेजमेंट बोलते हैं यह सिंपल वे में अगर कहा जाए तो एफिशनसी के साथ और अफेक्टिवनेस के साथ चीज़ों को यूटिलाइज करना और मैनेज करना इसको हम मैनेजमें क्या होता है office management में हम क्या करते हैं कि जो office में होने वाले काम है different और office में करने जो काम लोग कर रहे हैं उनको और जो काम करने वाले हैं जो काम होने चाहिए उसको एक well way से organize करते हैं उसकी planning करते हैं कि हम देखते हैं check and balance करते हैं कि क्या जो हमने plan execute किया है उसका result हमें जो हम चाहते थे वो मिला के नहीं अगर नहीं मिला तो हम दबारा से plan change कर देते हैं तो यह वाले सारे काम जो होते हैं यह office में होते हैं तो इस office के जितने भी काम है simple word में अगर कहा जाए तो office हमारी productivity increase हो सके efficiency आये हमारे organization के अंदर हमें profit जादा से जादा मिले एक sustainable environment create हो जाए ठीक है तो एक well way से चीजों को manage करना इसको हम office management बोलते हैं तो यह simple सा इसका चोटा सा concept था और role मैंने आपको बता दिया कि रोल इसका यह होता है कि profit earn करना अच्छा environment create करना sustainable और result अच्छे मिले हमें profit मिले हमारा productivity increase हो organization के अंदर जो लो कामकार है उनके अंदर conflict ना है politics को काम करते हैं इसके अंदर हम तो यह सारी चीजों को हम इसके अंदर देखते हैं तो यह चोटा सा concept था I hope आपको clear हो चुका होगा वीडियो ची लगी हो तो सबस्क्राइब और लाइक करना मत बूलिएगा अपना बहुत ख्याल रखिएगा दुआओं में याद रखिएगा गुडबाई